नमस्ते डियर रामधारी गुपता उच गती अभ्यास खंड़ दो का परतिलेखन संख्या 20 समय शुरू हो रही है थोड़ी देर में स्टार्ट अदार्निय साथियों कई सरपंच निर्विरोध चुले गए अनेक चुनाहों के बाद जीत कर सरपंच बने ग्राम पंचायतों के सरपंच ही पंचायत समीतियों के सदस्य बने एवं उनमें से परधान व उपरधान अपरत्यच रूप से निर्वाचित होते रहे सब पंचायत समीतियों के परधान सांसद व बिधान सभा सदस जिला परिशद के सदस्य बनते रहे उनहीं में से जिला परिशदों के परमुक व उपरमुक चुने जाते रहे है न केवल राजस्थान राज्य में ही अपिटू देश के अधिकांस राज्यों में पंचायती राज विवस्था की अस्थापना के आरंब के वर्सों में इन संस्थाओं ने ग्रामिन विकास की दिसा में अच्छे परिनाम दिये लेकिन कुछ वर्सों बाद किनही कारणों की वजह से पंचायती राज संस्थाएं अपने सौंपे गए उत्रादायितों को सही धंग से निश्पादित करने में असमर्थ दिखाई देने लगी अर्थार्थ ये संस्थाएं अपेच्छित परिनाम देने में असफल रही इसका सबसे बड़ा कारण इन संस्थाओं के पास बितिये साधनों की कमी रही साथ ही अधिकांस राज सरकारों ने पंचायती राज संस्थाओं के चुनाओं में भी अधिक रूची नहीं ली पंचायती राज संस्थाओं को अधिक गतिशील बनाने हेतु असोक मेहता कमीटी ने सिफारिश की की विकास कारण क्रमों एवं योजनाओं को किर्यानवित करने की जिम्मेदारी जिला परिशदों की हो समीती के अनुसार पंचायते 10-15 गाउं की मंडल पंचायते हो तो अधिक सच्छम होंगी ये मंडल पंचायते ग्रामिन विकास योजनाओं को किर्यानवित करेगी साथ ही समीती ने पंचायती राज संस्थाओं के चुनाओ मुख निर्वाचन अधिकारी से करवाने की सिफारिश भी की ग्रामिन विकास की परसासनिक विवस्था वगरीवी उनमुलन समस्याओं हेतूत जीवी के गठित राव कमीटी ने जिला अस्तर पर योजनाओं बनाने वगर नियमित चुनाओं कराने की सिफारिश की थी देश की पंचायत राज विवस्था को सुद्रिड वपुनर जिवित करने हेतू गठित डॉक्टर लचमी मल सिंगवी कमीटी ने ग्राम पंचायतों को अतरिक बीतिये साधन देकर अधिक सच्छम बनाने पर बल दिया तथा साथ ही पंचायती राज संस्थाओं को संबैधानिक मानिता दिये जाने पर विशेश बल दिया देश में पंचायती राज संस्थाओं की बिगरती हुई इस्थिती को ध्यान में रखते हुए पुरु परधान मंत्री स्री राजीव गांधी ने पंचायती राज धाचे को सुद्रिध बनाने की कल्पना की थी और उन्होंने पंचायतों को अधिक अधिकार सौपने तथा महिलाओं और कमजोर वर्गों की इन संस्थाओं में अधिक से अधिक भागिदारी देने की परिकल्पना की थी हमारे वर्तमान प्रधान मंतरी के परियासों से अभिय संभव हो पाया है कि इस संबंध में शुरू किये गए परियासों तथा राष्ट पिता महात्मा गांधी जी के ग्राम सौराज के स्वपन को साकार बनाने की द्रिष्टी से समिधान में 73 संसोधन की कुछ महत्पून बातों का जिक्र करना चाता हूँ पंचायती राज संस्थाओं को पर्थम बार सम्मेधानिक दरजा दिया गया सभी राजियों में पंचायती राज की त्री अस्तरिये पद्धती लागू की गई लेकिन जिन राजियों की जनसंख्या 20 लाख से कम है, वहां बीच के अस्तर की इकाई गठित करने की मर्जी राज सरकावनों पर छोड़ गई है, ग्राम सभा को वैधानिक दर्जा दिया गया, हर पांच वर्सों में अनिवार रूप से चुनाओ होंगे, चुनाओ की विवस् एक स्वतंत्र चुनाओ आयोग करवाएगा,